पीम मोधी की लहर देश में नहीं, विदेशों में भी सरचर कर बोल रहा है हाल ये लोग सभा के नतीजों में एक बार फिर देश और दुनिया ने मोधी की सुनामी देखी लेकिन अब ये सुनामी भारत से चल कर इसराइल पहुच गई है जिहां इसराइली पीम बेंजामीन नीतन याहु ने अपनी जीत के लिए पीम मोधी का साहर लिया है दरसल इसराइल में चुनाव होने हैं, इसराइली पीम नेतन याहु फिर से महरान में है अपने चुनाव परचार में नेतने याहू अपने साथ PM मोजी की तस्वीर का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये तस्वीर इसराइल की है जहां कि एक इमारत पर नेतने याहू पर साथ PM मोजी की तस्वीर लगी है। 17 सितंबर को इसराइल में चुनाव होनी है जिसे लेकर वहां चुनाव प्रचार जोरू पर है अपने चुनाव प्रचार में नेतनी याहू भारते पियम मोदी, रूसी प्रसिडेंट पुतिंग और अमेर्की राश्टपती दोनाल प्रम से अपने बेतर रिष्टे को सामने रख रहे हैं नेतनी याहू इसराइल में होने वाले आम चुनाव से पहले 9 सितंबर को भारत भी आने वाले हैं इसराइल में होने वाले आम चुनाव से तुरंट पहले नेतनी याहू पियम मोदी से मुलकात करेंगे हालंकि जराइली प्रियाम का कुछी देर के लिए भारत में रहने का कारिक्रम है